क्यों मेरा मैं पुरी उच चाओ दोस्तों इस रूपर में आज में बात करने वाला सिपिंधिक बहुत इस बैतरी में तो दोस्तों इस वीडियो में आप अन्लत करने करेंगे आप आप सबस्क्राइब बिनना है तो इस चैनल जो सब्सक्राइब पर लेज़ेगा अब बेला के दबाना मत भूलेगा तो दोस्तों जिस कंपनी के बारे मैं बात करने वाला हूं उस कंपनी का नाम है सब्सक्राइब करते हैं इस समय कंपनी के वैल्यूएशन आज फास है और अगर यहां पर सबसे अच्छी बात यहां यहां पर कोई बिजू स्टॉक कोई भी सेर जो यहां पे प्लिज नहीं है अफसर कंपने जो अपने कंपनी को एक्सपेंड करने के बार जो अपने जो प्रोमोटर की होल्डिंग होते इसको प्लिज कर देते हैं लेकिन इस कंपनी देखा गया है कि यह काफी स्मूज चल रही है और बहुत भी बहुत कंपनियां थी उनको बहुत ज्यादे एफेक्ट हुआ था तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसकी देट के बार में यहां पर आप देख सकतने हैं कि देट टुक्विटी रिश्यू है दोहजार इकिस तक घटा है कहां दोहां सत्तरह में यह एट जिरू पाइट तू क् दोस्तों यह काफी अच्छी बात है कि कंपनी के पात बहुत ही कंपनी के पात बहुत कम होता है और यह वन से ज्यादे होती है तो यह कंपनी के लिए अच्छी बात नहीं होती है क्योंकि उसके पात लिए लोन बहुत ज्यादे होता है और दोस्तों इस केस में तो यह जी ल यहां पर हमें आ चुका हूं इनके profit margin के पास यहां देकि नेट profit दिया हुआ है अगर में बात को दोसत्तरा में इनका 274,000 क्रोन के आसपास था उसके बाद जो 2018 में डाउन हुआ यह इनका जो profit था निगेटिव में चला गया और अगर 2019 की बात करें तो बहुत अच्छा बाउंस बैक किया है अब बढ़ता ही गया अब करें तो अभी 272 के 2021 जो आकड़ा था चास्तो चोवण उसको भी उनने पार करते हुए 918 के आसपास चले है तो बहुत ही बैतरी इनका पैसे को लाउस ना हो तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा तो अब अब तरह हमने बात कर लिए एक कंपनी की की जो होल्डिंग से वो किसके पास है आप यहां पर देख सकते हैं जो यह जो कंपनी के और यहां पर यहां पर यहां पर देख सकते हैं कि काफी अच्छे इन्वेस्टर्स जो यहां पर लगे हुए इस बहतरी अपने अपने होल्डिंग्स वह बना मिंटेन के हुए तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इनके फाइनिसरी परेंड के बारे उसके बाता लेकिन अगर में रिवेंडिय की बात को रिवेंडिय की दिए तो दो रहा तक डाउन हुआ था जैसा कि मैं आपको पहले यहां पर आप दे सकते हैं कि रेट इस्टर्ण सिपिंग कमपनी एकोईर सेंद हैंड्स वर्क करियर जैक राजीव तो यह जो सिद्धे इनके पास एक सिप थी जिसका नाम था जैक रजीव जो की जापानीज थी जिसको इन्होंने बाइ किया है और तो जो करेंट उनका है रहा है तो आप समल सकते हैं यह बहुत बडी कंपणी है और इनके जो फंडामेंटल सुमेन आपसे बात काफी कंपनी जो कंपनी की पारघिट कम है लोन कम है कंपनी जो आप धो तो हम बात कर लेतां कि यह चल रहा है और क्या क्यों बहुत है तो अगर हम इसको सेक्टर के P-Ratio से कंपे करता हूं अगर मैं देखते हैं यहां पी जो इसका कंपनी है जो P-Ratio वो है आपका 612 और सेक्टर के पी रेशियो वह आपका 27.04 तो दोस्तों यहां पर आप देखते हैं काफी जादे यहां पर जो है गैप है और इस कंपनी की जो ग्रोथ है वो दोस्तों इस टॉक में जो बहुत जादे आप यहां पर साफ साथ देखते हैं जो P-Ratio यहां पर 6 है यहां पर 27 इसका पी रेशियो है वो काफी फाइब टाइम है जो इंडस्टी पी रेशियो है तो दोस्तों अगर ऐसा इस टॉक मिलता है तो इन्वेस्ट क्यों ना किया जरू करना चाहिए और दोस्तों मैं आखर में यह बता जाता हूं जो भी मैंने यहां बताया है और आगर आप को इस टॉक इसको बाई करते हैं तो यह आपकी जिमितारी है और आप जो है इन्वेस्टी में करने से पहले आपने से अडवाईजर्स जो रूद पूछ ले और